आज का हमारा ट्रापिक है एक्सक्रीटरी सिस्टम यानि की उट्सर्जन तंत्र जो भी हमारी शरीर में उपापचे डेजेशन की क्रियाइं होती हैं उनके बाद जो है उनमें से कुछ वेस्ट प्रोड़क्स बनते हैं ठीक है जिरे हम नाइट्रोजन यूट अप्शिष्ट शरीर के उत्तकों से बाहर निकल लें की जो प्रॉस्थ होती है हमारी बोड़ी में अलग-अलग तरह की टिश्व पाए जाते हैं उन से जो है वह अप्शिष्पदार्दों का निकलना क्या कहलाता है एक्सक्रीटरि क्या कहलाता है उत्सर्जन के अधार पर जीव तीन बरक करते हैं ठीक है जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं यह जलिये जी होते हैं ज्यादा करते हैं जैसे मचली हैं ठीक है फानी और बहाँ दोनों में ही रहते हैं लेकिन जो करने वाले जीव क्या कहलाते हैं ऐसे जीवों को जल की अधिक आवश्यक्ता होती है जल की सबसे ज़्यादा अवश्यक्ता होती है जो भी जल ये जीव होंगी जैसे समूंधरी गोडा है और इसके लावा सब चार करते हैं यी जैसे मैंडक наверippers को यह पाध और देखते हैं यह सब क्या कर दे झाल कि तो हुदा बहुत इसका उत्सर्जन करते हैं फिर है यूरिया का उत्सर्जन करने वाले जीव कंस होते हैं ऐसे जीवों को जल की अवश्चता बहुत ही काम होती है हम लोगों को को एक minimum quantity होती है कि उसके अंदर इतनी ही हमें क्या रही हुथ है। ज़लिक में हम लोग रापर मेंनृ ait भॉट और बन जाता है। जो आ जाता है उसमें गाहें, वहेस ही काई जेल् 녹र सकती है। जल हो जो में धिखते हैं वो सब के सब कौन से होते हैंdays pub ऐता है यूरीको पदलिक है ठीहान से पड़ना एक होता है एक उरीको टैलिक यूरिक एसिड काउप संजनर करने वाले यूरिय यूरिय काउसरजन है ठीक है कि ऐसे मनुष्य मेंइग है चाइन से और यूरिक है है यूरीक आपको बता दिया कि यूरीक एसिट का उसर्जन करने वाले जीव जो होते हैं इन्हें जल्किया वश्चता सबसे कम होती है अगर आप देखो कि तो पानी पिते हुए चिपकली है पक्षी वर्ग है जिनके अंदर क्या है उसके अंदर क्या पाया जाता है मुद्रा इन डोनों में से ही होते हैं इसका कुष्षन बहुत कम ही मुच्छा जाता है जैसे पक्षी वर्क कई पानी के नानी के अंदर पानी के अंदर कभी नहीं रहते हैं। नहीं होंगे हैं पानी की आवशकता नहीं होते हैं दर सब्सक्राइब हैं जमीन कोंसे आह ते हैं यो इसे में जलिया-ईभाइब है वो करना डाहें गाइग तो तो फैसच rich प्रिकोटेलिक में जिकोजल की आवशक्ता सबसे कम होती है जिसी कॉक्रोच है जिकली पक्षी वर्गा जाएंगे आपनको यह सबसे मेल हैं यह बाखने हेां पनुष्य में उच्छी बढ़ना है मनुष्य समख के पीछे के भाग में बेकवों की दोनों तरफ होती है किड़नी स्टमख के पीछी पीछे के भाद में बैक्बॉन के जब भी किड़नी के अंदर स्टोन होती है तो में क्या होती है पर ग्ष tantност होती है एक सें तो गहरे लाल रूपकी होती है सें उसके बीच जैसे है अब देखो किड्न का बहां कितना होता है 125 से 170 ग्राम होता है तता महिलाओं के एक सो पच्पन ग्राम के पीच में होता है किड्नी को विज्ञान में रीनल कहा जाता है ठीक है रीनल आर्ट्री होगी रीनल वीन्स भी होगी जो इससे जुड़ी हुए होती है यूंकि ब्लड को प्यूरिफाइब करती है ठीक है इसके अलावा देखो एडिनल जुड़ा हु किड्नी जाता है इसको रीनल कहा जाता इसको क्या कहा जाता था ऑनकिने से समंधित पुरिया में डिसीज हो जाती है इसके रावा की यूनिट नाफम के किसा कि अदर क्यों होते है नाफम कैसे दिखते हैं एकदम जैसे आपकी बाल की जो क Hind दिए तक पतला होता है एक तेखों के उसका पीडिकेशन हो उस सो मालत कीया जाते हैं इसी की फ्रॉसेस होती है ठीक है कि जाते हैं यही सारा वर्क करते हैं उसके अदर नाइट्रोजन क्या करेंगे सब्सक्राइब कर दिया जाता है यूरिया देखो कि तो आप लीवर में बनता है कि किड्नी में नहीं बनता है कि ड्वारा एकि करीट के दाव बनता है को लीवर में बनता है कि खाना घाते हैं भाद की कहने के रहां ने कि यहां उफ़ और पहर यहां पार मारा प्रता यहां करुछ है जाता यह पौरी दोकि मैं प्सक्राइस पराण फिर हम आ इनर्जी रिलीज होग इस नहीं तो इस पूरे साइकल को क्या कहा जाता है और निथिन साइकल कहा जाता है विडिय को शार्क सबसे बड़ी मचली है जो कि अमीनोटैलिक कहलाती है तो शार्क सबसे बड़ी मचली है जो कि क्या है अमीनोटैलिक कहलाती है वहेल मचली क्या आती है मचली वर्ग में नहीं आती है इसमें आती है मैमं आठी है आपने कभि छोटे तेता उतने बुक में बढ़ा हो गट सबसे बड़ा मैमंथ टीक है ऑगर आपने ध्हान हो आप को बहुत छोटे थी शाए थी तक बढ़े खड़ कोट criticisms कि पड़ा होगा कि सबसे बढ़ा मैय किड़नी के नैफ्रोन का भाग है अभी आपको डाइग्राम में दिखाऊंगी मैं यह बॉमिन संपुट कहां है ठीक है वहां क्या होता है अशुद दुरक्त आपकर क्या हो जाता है इकठा हो जाता है प्याले नोमस रंचना होती है ऐसे करके ठीक है फिर नीचे नैफ्रोन ब फानी का ना रंचने कि आपको फ्रक्रास कि सब यह रहां है याप towards रिफ्रोन में पानी का अब्राइग्रणी करने की शमता कि अधिक होती है इसी वज़ी से उन्च क्या घरता है ज्यादा दिन तक बिना पानी पिय रह सकता है अंको पहने डाइग्राम बता देती हूं है देखिए किड्नी का डाइगराम है जैसे ठीक है कि सब्सक्राइब पहले इसमें नेफ्रोन पढ़ना है कि आप शेप देख लिए पहले किड्नी की शेप जैसे राजमा मैंने आपको बताता हूं उसी शेप की है ठीक है तो यहां से देखो रिनल आर्ट्रीस है और रिनल वे लगतों अरक सब्सक्राइब आते हैं मतलब लगत्रीस दिख रहे हैं लग nutष के आरम के साथ पहले रह्या है पूरा का पूरा यूरीन जो होता है यहां पर एक बालों लाइक स्टक्चर होती है दोनों किड्नी को मिला कर यहां पर बैलों लैक स्टक्चर होती है फिर उसके बाद हमें एक नेक्सीड करः Mick करनेधे लगा करने है नेफ्रों के द्वारा गुर्ण के दवाहँ Jackie एक आप्गत्सान तेह रहना वुक्ला कर फीर ऊटा में प्लेड वाला यही नाथतकर श्신 मॊ latitude आपि खाल नहीं होता है में प्रिसे से और भी जाए हुझा करूद्र नहीं नहीं होते हैं सिप لगां तो पर किया ओपने निकाल ले कि उतना होथा जोड़ी में चाहिए वह ऊपर रहा जाती है और बातीALLY लेकिन इसके अंदर क्या रहता है जो अथा हमें उपर रहे हैं जो बड़े बड़े मॉल्टीन के विटामिन के तो सारे के सारे क्या होते है उपर रह जाते हैं और कुछ चीजे ऐसी होते हैं जो जल में घुलने वाली होती है है उसे बुख सारी चीजी होते हैं किसी अंदर जाती है और धीरे-धीरे क्या होता है यह तो यह रड़ी क्लोर वाई ठीक है। सासाथ चल लिए ना इसके साथ लिपन रहती है जो क्या करती है यहां से हाथ तो हाथ इसको observe करती रहती है water को और सबसे ज़्यादा observation कहा होता है यह रहा है ले लूप है मैंने आपको भी पता है एक कार्व आता है बहुत बड़ा सारा तो वहां पर यह पानी का observation होता है उसके बाद अगर आप देखोंगे तो एक PCT आती है जब यहां से मुओ होता है एक तो PCT ड़्ट है और जब यह रूप के बाद जब रूप के बाद हो पॉंजी होता है डीक रूपर होता है तो यह वापस जाकर कहां चली जाती है? कलेक्टिंग ड़क्ट में जाकर शब्यकत्व होता है पूरा का पूरा यूरिन और उसके बा कारण कि के कारण होता है नीच पॉइंट है मानर के किड् में पाए जाने वाली पात्री है य०्न होती है स्टॉन होती है को तो इस की बनी होती है हूँ कैल्सियम उक्सविट कीपने है यह वह बहुत हमें आया है कि मानब की किड्टी में पाई जाने वाली पत्त्री जोह किसके बने sto suppression of votre चैल्सक्राइव के बने होगा होती है यूरी न का पीला रंग युरो करोंक के खारण होता है त Gram जाती है तिहाइड़ेशन कि समय क्रम रडभी के कमी हो जाती है कमी कैसे होती है जयितकि हौना से उसका आप्जर्वेशन नहीं होता है कि यहां पर इसका पानी की कमी हो जाती है पानी का नहीं हो पाता है यहां पर वो डी हाइड्रेशन कहलाता है इसमें आपको औरस का भूल हो यह सब दिया जाता है नेक्स जे मैं में युरिया की सबसे बड़ी मात्रा है यह एक वेन का नाम है जो कि क्या करती है है यूरिया की मात्रा को सबसे जाधा लेकर आती है यूरियन का सीक्रेशन बढ़ना क्या कहलाता है तो क्या क्या नाता है और की यूरियन बंद जाता है थो बहुत बड़ी कंडिशन होती है ठीक है अगर एक दिन भी यूरीन बन रहता है तो वह सीधा मौत के पास आता है ठीक है अतम होता है इंसान तो यूरीन का सीक्रिशन बहुत ही जरूरी होता है अगर नहीं होता है तो हाथ डॉक्टर को दिखाना चाहिए तो एंटी डायूरेटिक के लाद है अगर यूरीन का स मनुषमी में रुदिर चननी की की जिर्फ कोंग्यरा होतीं मैंने पूर्बेंप के बुद्ध के द्षाट साहिए कि दौरा ज़र्फ की किस तरह PC दो इसके अंदर आज के लिए हैN करेंगे नेक्स क्लास में हार्ट जाने कि विद्धे के बारे में पढ़ेंगे इसकी कार्यविद्धी क्या है इसके चैंबस कितने हैं ठीक है यह सब कुछ हम नेक्स क्लास में करेंगे